एक समय की बात है, एक छोटे से गाउं में जहां प्रेम और साचिदारी का महित्य था, यहां की जनता खुशाल थी, संगर्ष और सहयोग के साथ, इस गाउं में एक बड़ी समस्या थी, पानी की कमी थी, गाउं के दिवासियों ने ये समस्या साज़ा की, वे साथ मिलकर इस सम समस्या का समाधान ठूणने के लिए निकले, पानी की कमी को देखते हुए गाउं के एक बुजूर्ग ने एक अनुखा प्रस्ताव दिया, हमारे पास एक चमतकारी पेड़ है, बुजूर्ग ने कहा, जो पूरे गाउं को पानी से भर देगा, पर उसका फल सिर्फ एक व्य व्यक्ति कौन है, बुजूर्ग ने कहा, फल तोड़ने वाले की ये कहानी है, उसे हमारे गाउं का सबसे बड़ा और सबसे सच्चा नागरिक बनाया जाएगा, इस बात से सभी सहमत है, लेकिन सवाल था, कौन होगा वो व्यक्ति, वो व्यक्ति कैसे बनेगा, क्या वो इस क अठिनाई का सामना कर सके, एक दिन गाउं की छोटे से बच्चे में सहायता करने का जजबा देखा गया, उसका नाम था राम, राम को बुजूर्ग ने ध्यान से देखा और फिर गाउं के सभी लोगों के सामने उसे बुलाया, राम बहुत चौन गया, उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसे इतनी महित्वकून काम में शामिल किया जाएगा, राम बुजूर्ग ने कहा, तुम्हारी मासुमिय, तुम्हारी साहता और तुम्हारा, साहस हमें यकिन दिलाता है कि तुम वो हो सकते हो, जो इस कठिनाई का सामना कर सकता है, राम ने गर्व से बुजूर्ग ने उसे दिये गए एक चरण क्यों रिशारा किया, वो चरण साहता का था, राम ने वहाँ जाकर चरण को छूलिया, जैसे ही राम ने चरण चुआ, वहाँ से पानी की धारा निकलने लगी, सभी लोग आश्चरे चकित हो गए, राम ने धीरे धीरे वेह और सबसे बड़ा नागरिक घोशित किया गया, राम को बड़ी गर्वर और खुर्शिक हुई, वह जानता था कि उसने अपनी सहायता सिगाओं की समस्या को हल किया था, लोग उसे बधाई देने आय और उसकी प्रशन सकी, इस कहानी से सबक ये है कि हमारी सहायता और ने काम हमारे आसपास के लोगों की समस्याओं को हल कर सकते हैं, बस हमें उन्हें समझने और समर्थन देने की जरूरत होती है, जब हम साथ मिलकर काम करते हैं, तो कोई भी मुश्किल, असंभर नहीं लगती, ये थी एक छोटी सी कहानी, जो हमें ये सिखाती है कि हमारे छोटे कदम भी बड़ी समस्याओं का हल कर सकते हैं, इसी तरह हमें अपनी साहिता और साथ मिलकर काम करने के आदत बनानी चाहिए, कहानी कान्त यहां नहीं है, अगली चर्ण का इंतजार करते रहिए मारी चर्ण कर सकता है